हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मेथी मटर मलाई की सब्ज़ी की रेसिपी। ढाबा रेस्टोरेंट से भी बढ़िया मेथी मटर मलाई आज हम घर पर ही बनाकर तैयार करेंगे। वो भी बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन स्वाद में ये सब्ज़ी बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार होती है। तो सर्दियों की सब्जियों का सीज़न ऑफ़ हो, उससे पहले आप एक बार ये मेथी मटर मलाई की सब्ज़ी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मेथी मटर मलाई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये 200 ग्राम मेथी ली है। इसे अच्छे से साफ़ कर कर धो लिया है और उसके बाद इसे एकदम बारीक बारीक काट लिया है। तो आपसे जितना बारीक हो सके उतना बारीक आप यहाँ पर मेथी को काट कर तैयार कर लीजिए। साथ में मैंने यहाँ पर ये एक कटोरी मटर ली है। तो मटर को मैंने पाँच मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो कर रख दिया था ताकि ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए अब सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई में मैंने यहाँ पर तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तो तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा, हम तेल में डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक टुकड़ा दालचीनी का, एक बड़ी इलायची, सात से आठ काली मिर्च, दो लौंग, दो छोटी इलायची और एक चम्मच जीरा। तो इन्हें हम तेल में डाल देंगे और तेल में खड़े मसाले और जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। और अब हम तेल में डालेंगे यहाँ पर दो हरी मिर्च, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और एक टुकड़ा अदरक का। इन सारी चीज़ों को हम तेल में हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को मोटा मोटा काट के लिया है तो इन्हें भी हम कढ़ाई में डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम पर ही रखेंगे और प्याज को हम यहाँ पर हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। आप एक बार इस सब्ज़ी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त इसका स्वाद आता है। ये देखिए, प्याज को मैंने हल्का सा ये सुनहरा होने तक भून लिया है। अब मैंने यहाँ पर 10 से 15 काजू लिए हैं, इन्हें भी हम कढ़ाई में डाल देंगे और प्याज के साथ काजू को भी यहाँ पर अच्छे से भूनेंगे। तो काजू बहुत जल्दी भुन जाता है तो इसे हम बाद में ही डालेंगे। और ये देखिए, प्याज और काजू को मैंने यहाँ पर अच्छे से भून लिया है। तो अब मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मोटा मोटा काट के लिया है, इन्हें भी कढ़ाई में डाल देंगे। साथ में डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक। नमक डालने से टमाटर अच्छे से पक जाता है तो इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखेंगे और अब हम ढक कर यहाँ पर टमाटर को तीन से चार मिनट तक पकाएँगे, जब तक टमाटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता है। तीन से चार मिनट हो चुके हैं तो चेक कर लेते हैं। और ये देखिए टमाटर हमारा अच्छे से पक चुका है। ये देखिए एकदम सॉफ्ट हो चुका है टमाटर हमारा। टमाटर में जितना पानी था वो भी सारा सूख गया है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और प्याज टमाटर के इस पेस्ट को यहाँ पर हम एक प्लेट में निकाल देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। प्याज टमाटर हमारे ठंडे हो चुके हैं तो इन्हें हम मिक्सी के जार में डाल देंगे।
और ज़रूरत के हिसाब से इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका एकदम महीन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, एकदम महीन मैंने यहाँ पर प्याज टमाटर को पीस लिया है। तो अब मैंने फिर से उसी कढ़ाई को गैस में रख दिया है। इसमें डाल दिया है मैंने थोड़ा सा ये बटर और बिल्कुल थोड़ा सा तेल, जिससे हमारा बटर उड़े ना। तो बटर को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। आप यहाँ पर बटर की जगह तेल में भी ये सब्ज़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बटर हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है तो मैंने यहाँ पर छः से सात लहसुन की कलियों को एकदम बारीक काट के लिया है। इन्हें हम कढ़ाई में डालेंगे और लहसुन को यहाँ पर सुनहरा होने तक अच्छे से भून लेंगे। सब्ज़ी में लहसुन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो यहाँ पर लहसुन ज़रूर डालें। देखिए, लहसुन को भी मैंने यहाँ पर अच्छे से भून लिया है। अब हमने जो ये मेथी काट के रखी हुई थी, इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम पर ही रखना है और मेथी को यहाँ पर अच्छे से एक से दो मिनट तक पकाएँगे। मेथी को इस तरह पकाने से एक तो मेथी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी और दूसरा मेथी की जो कड़वाहट होती है वो भी कम हो जाती है। और ये देखिए, मेथी को मैंने एक से दो मिनट तक अच्छे से पका लिया है और अब मेथी पहले से काफ़ी कम भी हो गई है। तो हमने जो यहाँ पर मटर रखे हुए थे उन्हें हम कढ़ाई में डाल देंगे और इन्हें भी अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसी के साथ हम यहाँ पर कुछ मसाले भी ऐड करेंगे। तो मसालों में लिया है मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच गरम मसाला। मिर्च हमने पहले दो हरी भी डाली थी मसालों के साथ तो इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत कम मसाले पड़ते हैं इस सब्ज़ी में। और अब हम दो मिनट तक मसालों को भी यहाँ पर अच्छे से भूनेंगे ताकि मटर भी हमारी अच्छे से पक जाए और मसाले भी हमारे अच्छे से भुन जाएँ। और ये देखिए, यहाँ पर भूनते हुए मसालों को मुझे दो मिनट हो चुके हैं। मसाले हमारे बहुत अच्छे से भुन चुके हैं और मटर भी हमारे यहाँ पर पककर सॉफ्ट हो चुकी है। तो हमने जो ये प्याज टमाटर का पेस्ट पीस के रखा हुआ था, इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो सारी चीज़ें हमारी यहाँ पर पकी हुई हैं तो अब सब्ज़ी को पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पर मिक्सी के जार में ये प्याज टमाटर का पेस्ट चिपका हुआ था, इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर इसे भी कढ़ाई में ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब आपको ग्रेवी को जितना गाढ़ा या पतला रखना है, उसके हिसाब से आप यहाँ पर पानी ऐड कर लीजिए। वैसे ये सब्ज़ी थोड़ी सी गाढ़ी ही बनकर तैयार होती है। तो सब्ज़ी हमारी पकी हुई है तो अब हम इसमें ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसलिए मैंने सब्ज़ी में यहाँ पर गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हम यहाँ पर ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच नमक। नमक हमने आधी छोटी चम्मच पहले भी डाला था जब हमने टमाटर पकाए थे तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम सब्ज़ी में यहाँ पर एक उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखना है। ये देखिए सब्ज़ी में यहाँ पर उबाल आ गया है और अब देखिए सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा कलर सब्ज़ी का आया है। बहुत ही अच्छी खुशबू भी सब्ज़ी में से आ रही है। ये देखिए, अब मैंने ली है यहाँ पर दूध की मलाई तो आप इसकी जगह क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर हम दो चम्मच के करीब दूध की मलाई डालेंगे।
और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मलाई डालने से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके पास क्रीम है तो यहाँ पर क्रीम का इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो क्रीम की जगह यहाँ पर आप मलाई से भी सब्ज़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बस मलाई डालकर इसे मिक्स करना है, अब और नहीं पकाना है। और ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी ये मेथी मटर मलाई की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। कलर देखिए सब्ज़ी का कितना अच्छा आया है, बहुत ही लाजवाब ये सब्ज़ी यहाँ पर बनकर तैयार हुई है। तो अब गैस को ऑफ़ करते हैं और सब्ज़ी को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और ये देखिए यहाँ पर हमारी ये मेथी मटर मलाई की सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप इसे रोटी, नान, पराठे किसी भी चीज़ के साथ सर्व कीजिए। ये सब्ज़ी चावल के साथ भी बहुत टेस्टी लगती है। तो आप एक बार इस सब्ज़ी की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और उसके बाद मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपकी सब्ज़ी कैसे बनकर तैयार हुई। और अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।